गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो मॉर्निंग का टाइम है, बस नहा ली हूँ मैं, नहा के आ गई थी। तो यहाँ पे बस सिंदूर भर रही थी, बाल धोए थे मैंने आज अपने, आज था संडे। तो बस ऐसे ही संडे को मैं बाल धोती हूँ तो सूखा सिंदूर भरती हूँ। फिर उसके बाद में मॉर्निंग की जो झाड़ू पोछा सब पहले ही हो गया था। उसके बाद में फिर मैं आ गई थी यहाँ पे पूजा करने। तो बस पूजा हो गई है मेरी। उसके बाद में बस अभी मैं बना रही हूँ आज समोसे। तो मैंने आलू बॉईल करने को रख दिए हैं, ये मैदा ली है मैंने, तो बस मैदा आटा लगा के रख देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने मैदा ले लिया, आप अपने हिसाब से लीजिए जितना आपकी ज़रूरत हो। तो संडे था तो कुछ अलग खाने को बच्चों का मन था, सबकी छुट्टी थी, हस्बैंड की भी छुट्टी थी, बच्चों की भी छुट्टी थी। हमारी छुट्टी कहाँ होती है, हमें तो करना ही है अपना काम। तो बस लग गई थी मैं काम पे। तो यहाँ पे मैंने ऑयल डाल लिया है, अजवाइन डाल ली है, क्रश करके हाथ से रगड़ के थोड़ी डाली है। तो यहाँ पे नमक भी डाल लिया है मैंने और सब चीज़ अच्छे से मिला लेती हूँ मैं। तो अभी बहुत सर्दी भी है, ज़्यादा नहीं है इधर सर्दी, लेकिन फिर भी मौसम ठंडा तो है ही। तो samosa खाने को मन था तो बना ही देती हूँ। आलू भी नया आया है तो बस वही तैयारी कर रही हूँ यहाँ पे और आपको दिखा रही हूँ इस तरीके की चाहिए। ऐसे इतना मुट्ठी बंध जाती है ना, इस तरह का ऑयल हमें उतना डालना होता है। तो थोड़ा सा हमें टाइट सा डो लगाना होता है, जैसा हम पूड़ी का लगाते हैं। तो बस आटा लगा के रख दूँगी साइड में, जब तक सेट होगा तब तक दूसरा काम कर देख सकते हो इस तरीके से लगा दिया है। अभी मैं इसको ढक के रख दूँगी। तो आलू बॉयल हो गए थे और आलू को फिर मैंने छील के साइड में और रख रख लिया है। फिर यहाँ पे मैंने ऑयल डाल दिया है, हरी मिर्च काट के डाल दी है यहाँ पे। तो बस आलू समोसे के लिए फीलिंग तैयार कर रही हूँ। तो यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल दिया है, मिर्ची पाउडर, तो वही सब धनिया पाउडर सारी चीज़ें डाल दूँगी मैं। तो बस आलू को हमें ज़्यादा बारीक नहीं करना है, बस हाथ से तोड़ तोड़ के डाल रही हूँ, क्योंकि चलते चलते ही वो इतने बॉयल अच्छे से कर लिए थे मैंने। मिलाने में भी हो जाते हैं, लेकिन हमें इसको ज़्यादा बहुत बारीक नहीं करना है। तो यहाँ पे हरी पत्ती भी डाल दी है, मटर भी थोड़ी सी थी तो मटर भी बॉयल करके डाल दी थी, रखी थी फ्रिज में तो डाल देती हूँ, तो अच्छा रहता है, अच्छे लगते हैं इस तरीके से। तो बस यहाँ पे मैंने हींग डाल दी है और नमक डाल दिया है, वही सारी चीज़ डाल दी है। और यहाँ पे मैंने बहुत सारी आमचूर डाल दी थी कि हमें आलू बहुत अच्छे खट्टे चाहिए, तो वही सारी चीज़ें डाल रही हूँ मैं।
तो आलू तीखे हों तभी अच्छे लगते हैं। तो बस मैं वही मैंने अच्छे से मसाले डाले थे तो बहुत अच्छा तीखा कर लिया था मैंने। तो इनको अच्छे से थोड़ा सा भून लूँगी मैं और ये हम अच्छे से भून लेते हैं और तब बहुत अच्छा टेस्ट आता है, अच्छे भी लगते हैं। तो मैं ऐसे घर में ही बनाती हूँ कि बाहर का मैं खाती नहीं हूँ, तो मैं मैं मैंने भी काफ़ी दिनों से नहीं खाए थे तो मैं भी खा लूँगी। तो ये आलू ऐसे चिपक जाते हैं ना, तो मैं साइड से खरीद के कर लेती हूँ। तो आप लोग भी बनाते होगे, किस तरीके से बनाते हो। तो ये थाली में निकाल ली है मैंने, इनको ठंडा होने को रख दिया था मैंने, काफ़ी देर हो गई थी। तो बस समोसे बनाना शुरू करती हूँ मैं। तो आप पूड़ी को पतला ही रखिएगा, ज़्यादा मोटा नहीं और ज़्यादा पतला भी।
तो बेल लिया है मैंने, अब इसको मैं काट लेती हूँ बीच से। तो आप लंबा भी बेल सकते हो। तो बस एक साइड उठा लूँगी मैं, एक साइड में अभी रख लूँगी, इस साइड में पानी लगा लूँगी मैं। पानी लगा के ना खुलता नहीं है, तो इस तरीके से मैं बनाती हूँ। तो एक साइड ऐसे वो पकड़ लिया हाथ में और दूसरे साइड से उठा के पानी वाला और इस तरीके से दबा दिया, तो ये निकलता नहीं है और बहुत अच्छे बनते हैं। इस तरीके से बना के ना मैं बस इसमें इसकी जो फीलिंग है वो भर दूँगी मैं। तो इस तरीके से बनाती हूँ, आप ट्राई ज़रूर करना। तो फीलिंग आप अपने हिसाब से भर सकते हो जितनी आपको ज़रूरत है। मैंने कम नहीं भरी थी, अच्छी भरी थी। तो फीलिंग अच्छी भरी होती है ना तो अच्छा लगता है। तो इस तरीके से मैंने थोड़ा सा दबा दिया है नीचे को और ऊपर भी मैंने हल्का सा पानी लगा के और एक सामने से प्लेट दे दी है जिसे लंबा नहीं हो, जिससे हमारा जॉइंट था ना उसके सामने। फिर और अच्छे से मैंने ऐसे दबा दबा के अच्छा कर दिया है और हाथ से भी ऐसे दबा दूँगी मैं इस तरीके से, तो बहुत अच्छे बनते हैं, निकलती भी नहीं है।
तो देख सकते हो पानी थोड़ा थोड़ा लगा लेते हैं तो अच्छा रहता है। तो छोटे बड़े कैसे भी कर सकते हो, ज़्यादा बड़े भी नहीं थे मेरे, ज़्यादा छोटे भी नहीं थे, बस ऐसे ही ठीक बनाए थे मैंने। तो अभी मैं बहुत सारी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, आप लोग मेरे वीडियो में बने रहिएगा। मैं अभी सर्दी आ गई है तो बहुत अच्छे अच्छे वीडियो आएंगे मेरे। और आप लोगों से कहना चाहती हूँ, आप लोग मेरे चैनल पर अगर पहली बार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो मेरा पसंद आता है तो लाइक शेयर ज़रूर करें।
थोड़ा हमें उस साइड में जाके ऐसे करते हैं ना तो थोड़ा लंबा लंबा सा हो जाता है, इसलिए मैं आपको फिर दिखा रही थी कि थोड़ा ऊपर ले जाके इस तरीके से मैंने बनाए थे। तो ऐसे बना बना के रख लिए है मैंने। अभी बस इनको फ्राई कर लेती हूँ। तो ये मैंने पहले ही ऑयल गर्म करने को रख दिया था और ऑयल हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं किया है क्योंकि फिर ऊपर से सिक जाएंगे और अंदर से नहीं क्रिस्पी नहीं होंगे, तो मैंने थोड़ा कम किया था। तो धीरे धीरे सिकने दूंगी मैं इसको। तो मैंने पलट दिए हैं, देख सकते हो। और इसमें कलर थोड़ा कम आ रहा है, वैसे बहुत अच्छे सिके थे। तो इसी तरीके से सारे बनाए थे मैंने, बना लूँगी समोसे। तो बन के तैयार हैं। ये मैंने ग्रीन चटनी बनाई थी, चटनी की रेसिपी पहले दी है मैंने, इसलिए नहीं दी थी। इसमें ये सॉस है, आप लोग आ जाइए। आप लोग किस तरीके से बनाते हो मेरे साथ शेयर ज़रूर करना। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। फिर शाम का टाइम था, थोड़ी बैठी थी तो मैं बोली पालक मेथी आया था तो इसको फिर मैं साफ़ करके रख देती हूँ। सुबह जल्दी में ना फिर ये टाइम बच जाता है हमारा। फिर ऐसे मैं साफ़ कर करके तोड़ तोड़ के डंडी है ना मोटी वाली वो निकाल दूँगी और जो पत्ती है वो रख के रख दूँगी। तो इस तरीके से धो के काट के रख देती हूँ मैं फ्रिज में। तो जैसे मॉर्निंग में टिफ़िन वगैरह रहता है, कुछ भी रहता है तो हमें जल्दी नहीं कर पाते। तो देख सकते हो मैं दिखा रही हूँ आपको कितना अच्छा पालक आया है ना, हरा हरा। तो टाइम की बचत हो जाती है, सुबह बहुत जल्दी जल्दी रहते हैं। तो पालक पराठे या हमें ऐसा कुछ दाल पालक बनाना रहता है या पनीर भी कभी बनाते हैं तो वो उसमें भी डालती हूँ। तो इसलिए ऐसे काट के धो के रख देती जाती हूँ मैं। तो पालक साइड में रख काट के रख दिया है। ये यहाँ धनिया भी था तो इसको भी साफ़ करके रख दूँगी मैं। तो थोड़ा भी टाइम मिलता है तो ये काम कर लेती हूँ मैं।